जय हिंद प्यारे दोस्तों, मैंने 2600 मैथ करवा दी है। जब मैंने किताब कराई volume number one, volume number two, इसमें चौंसठ सेट 2600 मैथ के ही हैं। मैं उनको जो वॉल्यूम नंबर वन का हमने कराया हुआ है उस वीडियो में थंबनेल लगाकर वीडियो को हम अपलोड कर रहे हैं, जिससे कि आप प्रॉपर सीख सकें। आपको हम थोड़ा सा बता भी देते हैं तेजी के साथ। देखिए, जैसे आप 2600 मैथ का पहला सेट लगा रहे होंगे, सेट में जो हमारे सॉल्यूशन होंगे वो इसी सीरियल से रहेंगे। सॉल्यूशन का सीरियल यही रहेगा, बट जो ये नंबरिंग का सीरियल है ये नहीं, सो, मतलब क्वेश्चन यही रहेगा, बस ये नंबरिंग नहीं रहेंगी। नंबरिंग आगे पीछे की रहेंगी तो उससे मैटर नहीं है, आपको क्वेश्चन के सारे सीरियल से प्रॉपर मिल जाएगा। मैं डेली दो वीडियो यूट्यूब में अपलोड कर दूंगा जिससे आप सीख सकें। ठीक है, तो सेशन को एंजॉय कीजिए। जय हिंद प्यारे दोस्तों, मैं प्रकाश अवस्थी कानपुर वाला। आज फिर एक सेट लगाएंगे, मगर प्यार से और धैर्य के साथ सेशन को स्टार्ट करते हैं और कम समय में आपको पढ़ाया जाएगा। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने आपको दिख भी रहा होगा, कहता है cos x minus y बराबर रूट थ्री बाई टू। तो पहले तो आप देखो root three by two cos में किसकी वैल्यू होती है, तो आप कहोगे सर cos थर्टी की वैल्यू होती है, cos थर्टी की वैल्यू रूट थ्री बाई टू होती है। बोलो हाँ। तो देखा जाए अगर मैं एंगल का कंपैरिजन करूं इससे, तो आप समझ गए होंगे कि x माइनस वाई बराबर थर्टी डिग्री के लिखा जाएगा। फिर sine x plus y is equal to one, ये जो वन होती है वो साइन नाइंटी की वैल्यू होती है। किसकी होती है? साइन नब्बे की वैल्यू होती है। बोलो हाँ। अब देखा जाए एंगल का एंगल से कंपैरिजन करूं, यानी x प्लस वाई बराबर 90 डिग्री, यस या नो? तो आप कहोगे यस। छोटी छोटी बातों को सीखना होगा हमारे साथ, मगर प्यार से। ये दो इक्वेशन है, अब इन्हें सॉल्व करना है। या तो आप ऑप्शंस पे नजर रखो तो साफ साफ दिख रहा है कि 60 और 30 का योग 90 और 60 और 30 का अंतर 30 होता है। पहले बोलो हाँ। तो ऑप्शंस पे नजर रखते हुए आंसर हमने सी घोषित कर दिया। याद रहे, आपको जैसे सिखाया जाए वैसे सीखेंगे तो समय भी बचेगा, चीजें भी सीखेंगे। चलिए सब पे चर्चा होगी।
पहले क्वेश्चन की अपार सफलता के बाद कहता है चाय के मूल्य में 20% की कमी की गई, इसे पुनः वास्तविक मूल्य पर लाने के लिए इसके मूल्य में कितनी वृद्धि की जाएगी? 20% की कमी, 20% मतलब 1/5, यानी 5 की चीज 4 में हो गई। अब वास्तविक यानी 4 से हमें 5 में लाना है, तो कंपैरिजन 1, दोनों का अंतर 1 है और जिससे कंपैरिजन करते हैं उससे डिवाइड करते हैं, यानी 25% की वृद्धि हमें करनी होगी। इस क्वेश्चन का आंसर 25% आएगा। कहता है इसका मासापा निकालना, सभी जानते हैं कि ऊपर जो वैल्यू होंगी, जैसे मान लो ऊपर एबीसी है तो उसका एचसीएफ निकालते हैं मान लो, और नीचे डीईएफ है तो उसका एलसीएम निकालते हैं। इसी बिहाफ पर ऐसे क्वेश्चन किए जाते हैं। दोस्तों सब पढ़ाया जाएगा, अब आपको धैर्य रखना है और चीजों को समझना है। देखा जाए पहले ऊपर एचसीएफ निकालोगे तो ऊपर का एचसीएफ 1 ही आएगा, तो 1 तो ऐसे रखो, नीचे की वैल्यू का एलसीएम आप देखो शायद 30 नजर आ रहा होगा क्योंकि 6 से भी जाता है, 5 से जाता है, पर 4 से नहीं जाता, यानी 60 होगा। तो 1/60 इसका आंसर। 3 4 5 6 से 60 हमारा डिविजिबल होता है, तो right answer of this question 1/60 हो जाएगा। ऐसे ही पढ़ेंगे। यदि चीनी के मूल्य में 25% की गिरावट आती है तो एक परिवार को उसके उपयोग पे कितने प्रतिशत की वृद्धि करनी चाहिए? देखिए 25% की गिरावट तो 1/4 यानी 4 से कोई चीज 3 हो जाती है। अब जो परिवार के सदस्य हैं प्यारे दोस्तों, उसे 3 से 4 में लाना है, अंतर कितना है 1 का, 3 से 4 में तो यानी 3 से डिवाइड इंटू 100, तो कहेंगे thirty three is to one by three percent. The right answer of this question thirty three is to one by three percent हो जाएगा। 11 के बाद 12 नंबर कहता है sine theta minus cos theta बराबर 0 और sine theta plus cos theta चाहिए। ये 0 तभी पॉसिबल है जब ये 45 45 डिग्री में। सर क्यों? क्योंकि साइन की वैल्यू और कॉस की वैल्यू 45 45 में सेम होती है, दैट्स वाई तभी ये होगा। यानी साइन 45 वन बाई रूट टू और कॉस 45 वन बाई रूट टू, तो टू बाई रूट टू यानी root two is the right answer. बाकी आप मासूम से बच्चे बताइए क्या मैं सही हूं, क्या मैं सही हूं, ये आप मासूम से लोग बताएंगे।
ये क्वेश्चन एक कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन दिया गया, टफ नहीं है, बच्चा भटक जाएगा ऐसे क्वेश्चन में। एक एक शब्द पढ़ना, बढ़िया से पढ़ना। कहता है 10 वर्ष पहले x की आयु, देखो 10 वर्ष पहले, पहले यहां नहीं, ये 10 वर्ष है, यहां पर आप बड़े अच्छे से पढ़ना। X की आयु 5 वर्ष थी और उसकी आयु y की आयु की आधी थी। 10 वर्ष पहले x की आयु 5 वर्ष थी, तो 10 वर्ष पहले जो x था वह 5 साल का था और उसकी आयु y की आयु की आधी, यानी y 10 साल का होगा। कॉमा, अब यहां कॉमा लगा हुआ है। फिर कहता है Z अपने भाई P से 8 वर्ष छोटा था। कब? 10 साल पहले, क्योंकि था लगा हुआ है, है नहीं था, यानी पास्ट टेंस की बात हो रही है, तो यही लाइन पे कंडीशन चल रही है। तो Z अपने P से आ, P से 8 वर्ष छोटा था, यानी माना Z की आय X है तो P की आय X प्लस एट हो जाएगी। Z उस समय 18 वर्ष का था, तो अगर ये 18 का था तो P 18 8 26 का हो जाएगा। तो कहता है वर्तमान में Z और P की आयु, तो 10 साल जोड़ दो तो Z 28 का, P में 10 छोड़ो जोड़ोगे तो ये 36 का हो जाएगा। अब कहता है Z और P की आयु का अनुपात ज्ञात कीजिए, इसी का रेशियो ले लो, 7 और 9 इसका आंसर आएगा। The right answer of this question guys seven is to nine आएगा। बढ़िया से पढ़िए, सब पढ़ाएंगे, थोड़ा सा आप हमें भी समय दीजिए, हम आपके लिए बहुत कुछ कर रहे हैं और करते ही रहेंगे, ठीक है। हम क्या सारे टीचर, ठीक है, ऐसा नहीं कि हम है, हम का अर्थ सारे टीचर, क्योंकि मैं, मैं वर्ड, वर्ड यूज नहीं कर रहा हूं, हम सारे टीचर, ठीक है। पढ़िए मगर प्यार से। कहता है छत्तीस छत्तीस में 3 के स्थानीय मानों का योग, देखो 3 के स्थानीय मानों का योग, स्थानीय मान देखो तो 3 पीछे 3 ठो जीरो लगा दो और फिर 30, तो आंसर समझ गए होंगे 3030 इज द राइट आंसर, क्योंकि स्थानीय मान बोला गया। दोस्तों जब क्रय मूल्य 850 और विक्रय मूल्य 680 तो हानि क्या है? 850 की चीज 680 में हो जाए, जीरो से जीरो काट दो। अब 85 तो ये जाता है किससे, 17 पंजा और 17 चौका, 5 से 4 हो गया, अंतर एक बटा पांच गुणे हंड्रेड, यानी जो हानि होगी वह 20% होगी। बोलो मगर प्यार से, तो क्या 21 का आंसर 20% आ रहा है, ये आप बताओगे।
दोस्तों x का वह मान ज्ञात कीजिए जो समीकरण इतने को संतुष्ट करता है, यानी सेटिस्फाई करता है। क्या इक्वेशन लिखा है, x square plus a square, उसका होल स्क्वायर खोल दो तो b square plus x square minus का टू बी एक्स हो जाएगा, माइनस का टू बी एक्स हो जाएगा। पहले बोलो हाँ। कहते हैं कि इस एक्स स्क्वायर से इस एक्स स्क्वायर को कैंसिल कर दो, टू बी एक्स बराबर b square minus a square, x बराबर हो जाएगा b square minus a square upon two b. The right answer of this question b square minus a square upon two b हो जाएगा। 22 का आंसर यही आएगा, प्यार से पढ़िए। प्यारे दोस्तों 24 नंबर क्वेश्चन, इसे आप 2 स्टार क्वेश्चन भी कह सकते हैं। थ्योरी में हम इसकी थ्योरी बताते भी हैं बहुत अच्छे से, फिर भी आप यहां हल्का सा लिख भी सकते हैं और बढ़िया से प्रैक्टिस कीजिए। यूथ railway की किताब हमने पूरी पढ़ा रखी है यूट्यूब में फ्री, उसको अच्छे से देखिए, सिलेक्शन आपका तय है, कोई रोक नहीं सकता। एक चीज समझो, root a plus root a plus root a plus infinity तक। अब देखा ये जाए, देखा ये जाए मासूम से दोस्तों, तो ये चीजें तो हो गई। अब इसमें हम लोग एक फॉर्मूला बताते हैं, कौन सा, कहते हैं कि four a plus one plus one by four, इसका सोल्यूशन होते इसमें कई सारे पैटर्न है। तो सात चौक अट्ठाईस एक उनतीस, यानी उनतीस आ गया, प्लस जो कि ये वन अपॉन नीचे फोर, उनतीस में सिर्फ यही ऑप्शन है तो फिर यही आंसर घोषित कर दो, ठीक है। वो वन प्लस माइनस रूट उनतीस वो कोई बात नहीं, अगर पॉजिटिव तो प्लस का ही लिया जाता, उन्होंने माइनस लगा रखा तो कोई बात नहीं है, उनकी भावनाओं का हम सम्मान करेंगे। आंसर इसको बी घोषित करेंगे। पहले बोलो हाँ। चलिए लोकेश जी पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, और सभी बच्चे लाइक और शेयर कर सकते हैं, बाकी जैसे आपकी श्रद्धा। अब ये क्या आ गया सर एकदम, दोस्तों अभी बीच में दो तीन दिन तक हमारे चैनल में लाइव क्लास रोक दी गई थी। जी हाँ, लाइव क्लास क्यों रोक दी गई थी, उसका कारण है कि एजुकेशन चैनल में हम प्रोटेस्ट करके वीडियो डाल रहे थे, ठीक है। मेरे चैनल में कम सब्सक्राइबर हैं, देखिए बहुत से चैनल में डाल रहे हैं उनके मिलियन में सब्सक्राइबर होते हैं तो इफेक्ट नहीं पड़ता, तो रिव्यू में डाल दिया गया था मेरा चैनल दो दिन के लिए, ठीक है। दो दिन आपने देखा होगा कोई भी लाइव वीडियो नहीं आया होगा, उसका कारण यही था। हमने एक नया चैनल लॉन्च कर रखा है, ठीक है, जिसका नाम कानपुर वाला फैन क्लब Prakash Sir है। जी हाँ, कानपुर वाला फैन क्लब Prakash sir है, अभी इसमें सिर्फ 100 सब्सक्राइबर है, झूठ बोलता नहीं हूं, यही सत्य है और इसको जानो। 100 सब्सक्राइबर है, जहां आपके सपोर्ट से 1000 सब्सक्राइबर और जहां एलिजिबल हो जाएगा यह चैनल, वहां आपको इस किताब के 50 सेट फ्री कर दिए जाएंगे। क्या कर दिए जाएंगे? फ्री कर दिए जाएंगे। जी हां, हम ये वाले वीडियो डाल रहे हैं जिससे कि चैनल में अभी इसमें कुछ नहीं, बढ़िया से आपको पढ़ने को मिल जाएगा। इस किताब के पचासों सेट के सॉल्यूशन हम इसमें अपलोड कर देंगे एक एक करके, एक टाइम रहेगा उस टाइम में। अभी क्या होता है कि ये जो वीडियो है इस, इसकी जो बने हैं, कोई आधा घंटा, कोई 20 मिनट, कोई आ, उसके ऊपर, तो वो इसमें अपलोड नहीं हो रहा है, ठीक है। वो अपलोड उसकी कैटेगरियां होती है ना कि पहले 2 मिनट का वीडियो डालो, फिर 5 मिनट का, फिर 10, फिर ऐसे करके वो जैसे जैसे एलिजिबल हो जाएगा, इसके 50 वीडियो आपको प्रॉपर वे में एक प्रॉपर प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। तो अभी तक आपने हमारा इस चैनल में पढ़ा है, हमने कभी आपसे नहीं कहा कि सब्सक्राइब करो, बस हमने कहा लाइक और शेयर करो। इसमें ज्यादा नहीं, 1000 सब्सक्राइब तक पहुंचा दो बस, उसके बाद जैसी आपकी श्रद्धा, ठीक है, जिससे आपको वीडियो मिल जाएंगे, अपलोड कर देंगे। और खुल के इस चैनल में बोल रहे हैं तो इसका मतलब हम अपलोड करेंगे। भाई हम क्या करेंगे इसके 50 वीडियो को रखकर, पहले यह सोचो। जब एग्जाम अब railway ntpc का कराई देगा, ठीक है, तो हम रखकर क्या करेंगे, समझ गए? वो हम बच्चों को अपनी तरफ से नए चैनल की खुशी में फ्री में डाल देंगे बस। बाकी आप समझदार हैं, यहां आपका सपोर्ट चाहिए। अब सर नया चैनल कैसे मिलेगा, उसके लिए ये मैंने आपको वीडियो भेजा भी है, ठीक है, ऊपर शायद पिन है वीडियो, ये कुछ और है, इसमें जो मैसेज आया है ये कुछ और है, ठीक है, ऊपर पिन कर रखा है, तो आशा है कि उसे आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। बाकी जैसी आपकी श्रद्धा, बस हम आपको वीडियो प्रोवाइड कर देंगे जहां एलिजिबल हो जाएगा इस किताब का पूरा निःशुल्क, बाकी जैसी श्रद्धा। वह छोटी सी छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे 3496 में जोड़ने पर प्राप्त संख्या 2, 6, 4 और 3 से पूर्णतः विभाज्य हो। दो चार, दो छह चार तीन से पूर्णतः विभाज्य हो, पहले तो ये बोला गया। एक चीज समझो, बड़े प्यार से समझना चाहिए। जोड़ने पर अगर हम Prakash sir हाईटेक मेथड से सीखे तो उससे कैसे सीखे, चलो उस पे ही चर्चा किया जाए, उस पे ही चर्चा किया जाए। देखो यहां एक संख्या है 3, यानी ये 3 का मल्टीपल होना चाहिए। जब हमने देखा तो ये तो 3 का है, यहां अभी 2 की कमी है। किसकी कमी है? 2 की कमी, 2 की कमी, मतलब ये 7 आ रहा है। तो या ऐसा समझो ठीक है, जो मैं बता रहा हूं उसको समझोगे तो जल्दी करना सीखोगे, बाकी तो किताब में टीचर बहुत कुछ पढ़ाता है। अब ये समझो 4 को छोड़कर 3 9 6 सब 3 से डिविजिबल होते हैं। पहली बात बोलो तो यहां कुछ ऐसा होना चाहिए जिसको जोड़ते ही वो 3 का मल्टीपल हो जाए। तो 4 में 11 जोड़ोगे, 4 में 11 जोड़ोगे तो कहीं ना कहीं 15 हो जाएगा। पहले बोलो हाँ, 4 में 11 जोड़ोगे तो कहीं ना कहीं 15 हो जाएगा। यस या नो? 8 जोड़ोगे तो 12 हो जाएगा। इनका तो कोई सवाल नहीं होता। अब या तो ये या तो ये। अब यहां पर भी एक मुद्दा होता है बच्चा, सर क्या मुद्दा है? अगर मैं 11 जोड़ूंगा तो 11 जुड़ता तो इधर साइड में है, जुड़ता तो इधर है, 6 और 1 7, यानी ये अब ऑड हो जाएगा, बट ये तो इवन है। इसका मतलब 8 जोड़ो, 8 जोड़ोगे तो हो सकता है ये पूरी सीरीज हमारा किसमें कन्वर्ट हो जाए, 3 के मल्टीपल में। जरा करते हैं, देखते हैं। 8 6 14, हासिल कितना, 2, हासिल सॉरी 1 और 9 और 34 1 35। अब देखो ये 3504 क्या ये 3 का मल्टीपल है? तो अब आप कह सकते हो हाँ सर, 2 का हाँ सर, 6 का हाँ सर, तो इसका मतलब 8 इसका आंसर होगा। ये हमारी कलाएं हैं जो कि हमने कई बार आपको सिखाया है, ठीक है। जब आप यूथ railway की किताब हमसे पढ़ोगे तो आपने देखा होगा, ठीक है, आपने देखा होगा कि हम ऐसे ही सिखाते हैं, सोचना सिखाते हैं बच्चों को, सोचना, चलना। अब कुछ बच्चे कहेंगे सर ऐसे नहीं ऐसे और कुछ करो। देखिए अपना काम है समझाना, हम बड़े प्यार से सिखाते हैं। फिर से देखो, जैसे 3496, मैं मोटा मोटा आपको सिखाता हूं। अगर आप 11 रखोगे तो ये ऑड हो जाएगा, मतलब ये नहीं होगा। 8 से तो इवन रहेगा, 15 रखोगे तो भी ऑड हो जाएगा, या तो 8 या तो 4। अगर मैं 4 लेता हूं तो ये 3500 हो जाता है, 4 लेता हूं तो 3500, पर ये 3 का मल्टीपल नहीं होता, यानी 4 नहीं लेंगे। अब तो समझ गए क्या लेंगे, 8 लेंगे। ये लगाओ, ये दिल लगाओगे और लोगों की तरीके भागोगे कि भीड़ जिस दिशा में भाग रही है हम उसी दिशा में भागेंगे तो कुछ नहीं। देखो अब, अब इससे आसान तरीका हो सकता है, दिमाग लगाओ, ठीक है। कहते नहीं कि जीतने वाला कुछ अलग से नहीं करता, उसका हर काम का ढंग अलग होता है, बस वही मेथड है। कहता है निम्नलिखित को सरलतम रूप में व्यक्त कीजिए, जैसे 1/5, यहां डिवीजन के साथ ब्रैकेट लगाए तो रिवर्स हो जाएगा, यानी 3 और 25 ऊपर आ जाएगा, 5 और 3 ऐसे आ जाएगा, 5 और 3 ऐसे आ जाएगा। याद रहे ये बात।
ठीक है, ये बात याद रहे। 25 से 25 गया, 3 से 3 गया, यानी एक आंसर आएगा। कहता है यदि 24 व्यक्ति किसी कार्य को 5 दिनों में पूरा कर सकते हैं तो वह 6 व्यक्ति उसी कार्य को कितने दिनों में पूरा करेंगे। सिंपल सा है कि 24 व्यक्ति किसी कार्य को 5 दिन में, तो 6 व्यक्ति x दिन में पूरा करेगा। काट दो 6 से ये 4 बार, 5 चौका 20 आंसर। आगे बढ़िए, x के 35% का 35% x का कितना होगा? मेरे प्यारे दोस्तों वो भी परसेंटेज में बोला गया, तो यहां पर एक परसेंटेज मतलब हमें 35% इंटू परसेंट, और यहां उत्तर में एक परसेंट रहना चाहिए, यही तो बोल रहा है। ठीक है, तो ये वाला परसेंट तो हमने एज it is. अब 35 गुणे 35 तो ये होता है तीन चौको बारह, बारह सौ पच्चीस होता है, और एक परसेंटेज का यूज करोगे तो 100 से भाग दे दोगे तो twelve point one, twelve point two five percent is the right answer. 36 का आंसर 12.25%। चलिए धन्यवाद मेरे भाई, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, जो सिखा रहे हैं बढ़िया से सीखते रहिए, सब कुछ पढ़ाया जाएगा। निम्नलिखित को हल करो। साफ साफ नजर आ रहा है कि ये एक ए स्क्वायर पैटर्न में बनना है, ये बी स्क्वायर पैटर्न में बनना है, तो ज्यादा ये नहीं कि लाओ इसका गुणा उड़ा करें, अरे ये ऐसे ही होते हैं। ठीक है, हो गया। इसका मतलब ए माइनस बी का होल स्क्वायर हो रहा है। अब क्या करना है, 8.75 में 7.75 घटाओगे तो 1 आएगा और 1 का स्क्वायर 1। सिर्फ डराने के लिए ऐसे क्वेश्चन होते हैं, बड़े प्यार से सीखिए, हमारे साथ सीखिए। 38 का आंसर 1 आएगा। कहता है एक रेल, रेलगाड़ी 90 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है, वह 15 मिनट में कितने मीटर की दूरी तय करेगा? 90 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चल रही है, चल रही है, वह 15 मिनट में कितने मीटर की दूरी तय करेगी? एक चीज समझो, एक घंटे में होते हैं 60 मिनट, पहले बोलो हाँ, जिसमें 90 किलोमीटर तय करते, और 15 मिनट में तो पूछता है भारत आपसे, पूछता है भारत 60 में किसका भाग देगी, 15 आ जाए तो 4 का, तो 90 में भी किसका भाग दो, 4 का। 90 का आधा 45, 45 का आधा साढ़े बाईस, साढ़े बाईस किलोमीटर। अगर हम इसको मीटर की नजर से देखेंगे तो समाज 22,500 मीटर कहता है। प्यारे दोस्तों, ये समाज कहता है कि 22,500 मीटर, तो राइट आंसर इसका 22,500। सर आप एक railway group d का बैच ले आए प्लीज सर। अरे मेरे भाई, railway वालों को तो Prakash sir फ्री में ही पढ़ाते हैं, और क्या सोचो कितनी किताब, यूथ railway की किताब पढ़ा दी है group d के लिए, एनटीपीसी के लिए, पढ़ लो मेरे भाई। अब तुम पैसा ही देना चाहते हो तो मेरे अकाउंट में ट्रांसफर कर दो मेरे भाई, उससे अच्छा कहीं सोल्यूशन नहीं मिलेगा। और खुद से किताब लेके पढ़ लो, ठीक है, पूरी किताब फ्री पढ़ा रखी, पता नहीं नया कोर्स लॉन्च करो, नया कोर्स लॉन्च करो। अरे देवताओं, group d और railway वालों के लिए अगर हम कोर्सेज लॉन्च करने लग गए तो फिर हो गया। पूरी किताब पढ़ा दी है, बढ़िया से पढ़ लो यूथ railway, ठीक है, भर भर के एक एक चैप्टर में दो दो ढाई ढाई सौ तीन तीन सौ क्वेश्चन है, उतना ही पढ़ पाओगे। अब कितनी बार समझाए, देखो हम लोग क्या है, अब मैं बिजनेस नहीं करता हूं, नाम मात्र का, बस उतना ही बिजनेस, जैसे एक किताब हमने पेड कर रखी है वो इसलिए जिससे जीवन यापन चल सके, ठीक है, बाकी नहीं, सब फ्री है, पढ़ते रहो। ये भी किताब पूरी फ्री पढ़ा रहे हैं, ऐसा नहीं है। दिए गए विकल्पों में से उस संख्या का चयन करो जो निम्नलिखित श्रेणी में प्रश्न के चिन्ह में आता है, 1 5 32 288। अब ये मुद्दा बन गया कि सर ये सीरीज कैसे होगी। नो डाउट ये सीरीज वास्तव में अच्छी है, इसलिए हमने इसको शामिल किया है। देखो 1 5, तो इसमें होता क्या है, 1 का स्क्वायर प्लस 0 यानी 1 आएगा, 2 का स्क्वायर जो ये पिछला 1 है, ये वाला 1 यहां जुड़ेगा तो 5 आएगा। फिर क्या करना है, 1 का हो गया सर, 2 का हो गया। अच्छा इसमें एक चीज समझो, ऐसे नहीं है, सॉरी फॉर that, ये सीरीज अच्छी है, इसको अपने नोट्स में शामिल करना। 1 प्लस 0 तो 1 होता है। अब यहां 2 आया, इसका मतलब 1 की पावर 1, 2 की पावर 2, ये वैल्यू यहां आएगा तो ये 5 आएगा। फिर क्या होगा, 3 की पावर 3 27, और ये 5 यहां आया 27 5 32, इसीलिए सीरीज अच्छी है। फिर 4 की पावर 4 प्लस 32 यानी 288, क्योंकि 4 की पावर 4 256 होता है। फिर 5 की पावर 5 और प्लस 288, बस इसे जोड़ डाला, लाइव झिंगा लाला। 5 की पावर 5 शायद 3125 होता है, और 288 जोड़ दो, 8 5 13, लास्ट में 3 आएगा, यानी 3413 आंसर आएगा। याद रहे, जैसा पढ़ाया जा रहा है वैसा पढ़ेंगे, खुशी मिलेगी।
group d का कोई कोर्स नहीं आएगा। यूथ railway की किताब पढ़ाई है फ्री में, उसको पढ़ो मेरे भाई। उसके बाद और है तो r s aggarwal पढ़ाई है, उसको पढ़ो। क्या कोर्स ही लेने से सिलेक्शन होता है का? आए कौन सी दुनिया से हो, कितनी बार वीडियो में बोले। railway group d वालों को कोई कोर्स खरीदने की जरूरत नहीं है मेरे चैनल में। जी हाँ, कोई कोर्स खरीदने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब क्या बताएं, इतना पढ़ा दिया है, हम railway वालों से बिजनेस नहीं करना चाहते, यही सत्य है, और ना ही करेंगे, ठीक है। नाम मात्र का भले कभी कभार कर लें, जिससे रोजी रोटी चल जाए, बस, उससे ज्यादा नहीं। एक आदमी एक सावधि जमा योजना में 10% चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर 2 वर्ष के लिए 16,000 की राशि जमा करता है। यदि ब्याज छमाही आधार पर दे है तो परिपक्वता पर उसे कितनी राशि प्राप्त होगी? एक चीज समझो, दस परसेंट, 10% का अर्थ 1/10 होता है, यानी 10 की चीज 11 हो गई। लेकिन ऐसा अगर हम कर रहे हैं तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इसने छमाही लिख दिया है। क्या लिख दिया है? छमाही लिख दिया है। तो एक आदमी एक सावधिक जमा योजना में 10% की दर पर 2 वर्ष के लिए, अब छमाही लिख दिया, तो टाइम पहले 2 वर्ष का था, अब यूथ में बहुत बढ़िया पढ़ाया सीआई, टाइम 2 वर्ष का था, रेट 10% था, पर ये पर एनम था, पर क्वेश्चन में हाफ ईयरली बोल दिया। जब हाफ ईयरली बोल दिया बच्चा तो कहते हैं कि समय डबल हो जाएगा, रेट आधा हो जाएगा। 5% मतलब 1/20, यानी कोई चीज 20 थी और वह 21 हो जा रही है। कितने साल में? बच्चा बच्चा जान गया। अब यहां 4 लेंगे, 20 का तो ये 16 ऐसे 4 ठो जीरो लगा लो, 21 का पावर 4 हमका भी नहीं मालूम, आपको साफ बताएं 21 की पावर 4 Prakash Sir को नहीं मालूम, बट इतना जानते हैं कि 441 गुणे 441 आएगा, इतना Prakash Sir भी जानते हैं। ठीक है भाई, 21 का स्क्वायर 441 और डबल मतलब फिर से, हाँ भाई हम बड़े प्यार से करते। कहता है कि भैया 16,000 प्रिंसिपल हमें 16,000 दिया गया, मतलब यहां 100 का भाग देना हो, ए, 10 का भाग देना होगा। सिमिलरली यहां पर भी 10 का भाग देना होगा। इसके यूनिट प्लेस में देखो 1 गुणे 1 1 और 10 से भाग दोगे तो लास्ट में 0.1 और यहां समथिंग होगा। देखा जाए सारे ऑप्शंस में सर लास्ट में 0.1 समथिंग, तो सर आपने फिर क्या सिखाया? अब तुम ठहरे Prakash Sir स्टूडेंट, देखो आग लगाते Prakash Sir, देखना अभी।
फिर Prakash Sir ने यूट्यूब के इतिहास में बहुत बार बताया है कि अंतिम दो संख्याओं का वर्ग, जैसे 41 का स्क्वायर तो 50 से 9 कम, 9 का स्क्वायर 81, अगर इन दोनों का गुणा करोगे तो अंतिम दो संख्या 81 आएगी। 10 से भाग दोगे तो पॉइंट यहां, बाकी समथिंग। अब देखो ये किसमें है, तो ये सी वाले में। कैसा लगा ये तरीका? इसीलिए कहते हैं कि कॉन्सेप्ट सीखिए हमारे, कैसे हम पढ़ाते हैं। देखो 5G travel मेरे भाई, जो यूथ railway की किताब पढ़ाई है, देखो नोट से आप मेरे अगर पढ़ोगे ना तो group d नहीं सीजीएल मेंस निकलेगा। मैं आपको बार बार बता रहा हूं। क्यों? अब सर आप अपने नोट से पढ़ाइए तो group d में आता है बहुत इजी, ठीक है। अब इजी क्या, जिस हिसाब से किताब में पढ़ाया गया उस हिसाब से आता है, कुछ क्वेश्चन टफ भी आते हैं और हम क्या उसमें अपना ज्ञान झोंक देंगे। मालूम चला नंबर सिस्टम तो 25 घंटा नंबर सिस्टम पढ़ाएंगे, मालूम चला group d का पेपर हो गया। समझ गए? तो उतना ही पढ़ो जितना पेपर में जरूरी है। अब मेरी बात समझ नहीं पा रहे हो, जब उस किताब को पढ़ोगे वहां हमने हर बार ज्ञान दिया है, उससे समझ जाओगे। कहते हैं 2.6 वर्षों को आप वर्षों, महीनों और दिनों में बदल दो। अब भैया वर्ष तो 2.6 का मतलब क्या हुआ, दो ऐसे लिख लो, दो साल तो ऐसे छह बटा दस और तीन सौ पैंसठ का गुणा कर लो भाई। हाँ तीन सौ पैंसठ का, क्या है कि दिन में लाओगे ना, फिर मंथ में, तो दो वर्ष तो सब में है, एमा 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 एमा, बाकी अब खेला समझो। कहा थे कि तीन और ये पांच हुईगा, पांच से काट लियो, हाँ काट लियो, जाएगा कितने बार में, सात पना पैंतीस, तिहत्तर बार में, और तिहत्तर तीना कर लियो तो दुई वर्ष तो ऐसे। अब ई होगा दिन नौ, सात तिया इक्कीस, ई दिन हुई गए। इन जनरल हम जानते हैं कि तीस का महीना होता है, बोलो हाँ। अगर सात महीने होंगे तो दो सौ दस दिन तो होंगे ही होंगे, यहां दो सौ उन्नीस दिन है, मतलब सात महीने से ज्यादा, सात महीने ज्यादा ऑप्शंस नंबर ए में फिर यही आंसर होगा, दो वर्ष सात महीने छह दिन। अब वो छह दिन निकले चाहे ना निकले, पर इतना तो समझ गए कि सात महीने से कम नहीं आ सकता, और सात महीने से कम नहीं आ सकता तो ऑप्शंस एक ही है जो कि समझदार हो। ठोको लाइक, बोलो हाँ। सब आप चालू कर देंगे मेरे भाई। मैंने पहले ही बताया था कि जिस वक्त railway कुछ ना कुछ आपको देगा, हम फिर से दिन रात मेहनत करेंगे। भाई जब हमने मेहनत करना चालू किया तो मेरे बाल यहां के हुआ करते थे, फिर हमने आठ सौ वीडियो बता दिए तो अब ये इतने बचे हैं, और जब पूरा आप पढ़ा देंगे तो ये भी समाप्त करवा देंगे, पर पढ़ा देंगे, ठीक है।
हाँ, जो थोड़े बहुत बचे हैं वो भी खत्म कर देंगे, ठीक है, पढ़ा सब देंगे। अब ये भी किताब तेजी से पढ़ाएंगे, बस पढ़ते रहिए। एक विक्रेता, मजाक की बात कर रहे थे, पढ़ो मेरे भाई, ऐसे क्वेश्चन रात को 9 बजे वाली क्लास में हमने पढ़ाए हैं। एक विक्रेता एक रुपए में 10 संतरे बेचता और 30% लाभ कमाता है, उसने एक रुपए में कितने संतरे खरीदे थे? देखो एक रुपए में 10 संतरे, तो हमने सिखाया कि क्वांटिटी को ऊपर रखो, रुपया को नीचे रखो, यहां पर कोई खेला नहीं। अच्छा 30% लाभ कमाता है, खेला है तो 10 बटा एक 30% लाभ यानी 130% की वैल्यू हो गई। कहता है उसने एक रुपए में, तो रुपया नीचे एक्स, अब आगे कुछ दिया नहीं गया, बस इसी को कैलकुलेट करो मगर प्यार से। कहते हैं परसेंटेज 2 जीरो खा जाता है, यानी एक्स बराबर 13। इससे आसान तरीका होता ही नहीं है, हमने ना जाने कितनी बार ऐसा सोल्यूशन आपको सिखाया है। बोलो मगर प्यार से। चले सब पे चर्चा बाद में, सब बताएंगे, पहले पढ़ो। 49 के बाद 51 नंबर, दो सम बहुभुजों की भुजाओं की संख्या का अनुपात 1 और 2 है। भुजाओं की संख्या का अनुपात 1 और 2 है, मतलब N1 और N2 जो साइड्स है उनका रेशियो 1:2 है। कहता है पहले बहुभुज का आंतरिक कोण, आंतरिक मतलब इंटरनल, इंटरनल 140 है तो एक्सटर्नल 40 होगा, क्योंकि दोनों का योग 180 होता है। भाई इंटरनल 140 है, एक्सटर्नल 40 होगा, दोनों का योग 180 होता है। बोलो मगर प्यार से। अब एक चीज देखो, तो एक्सटर्नल 40 हो गया, अब हमें भुजा चाहिए तो 360 बटा 40 9 आएगी, मतलब पहले में 9 भुजा होगी तो दूसरे में 18 होगी। अब हमसे कहता है दूसरे बहुभुज के प्रत्येक आंतरिक कोण बताओ, तो इसका बाहरी कोण निकाल लेंगे 360 बटा 18, यानी बाहर कोण एक्सटर्नल वाला जो कि 20 होगा। हम जानते हैं कि इंटरनल एक्सटर्नल का सम 180 होता है, ये अगर 20 है तो ये 160 होगा, यानी इसका आंसर 51 का 160 आएगा। कितना आएगा? 160 आएगा। बोलो मगर प्यार से। एक आयताकार मैदान की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात 6 और 5 है। एक आयताकार मैदान की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात 6 और 5 है, यानी 6x and 5x। यदि चौड़ाई लंबाई से 25 कम है, यानी दोनों का अंतर x बराबर 25 के समाज था, 25 के, तो 25 छक्का डेढ़ सौ, 25 छक्का डेढ़ सौ और ये 125 हो जाएगा। तो मैदान का परिमाप बता दो प्यारे दोस्तों, 150 ये तो 150 ये, 125 ये, तो 300 और 250 550, यानी 54 का आंसर 550 आएगा। बोलो मगर प्यार से भाई, पढ़ लो, अभी सेट बहुत तेजी से करा रहे, फिर सभी पे चर्चा करेंगे, अब एक एक मुद्दे को अभी उठाएंगे नहीं, ठीक है। थोड़ा धैर्य रखो, पहले अभी इस सेट को लगा लेते हैं थोड़ा सा, आप लोग अंत में चर्चा किया करो, कम समय में ये करा देंगे तो बेनिफिट होगा, जो बाद में बच्चे देखेंगे, फिर आप पे चर्चा करेंगे। कहता है निम्नलिखित को हल करो। दोस्तों देखा जाए ये है तो ऊपर ए क्यूब हो गया प्लस का बी क्यूब हो गया, तो नीचे जो होता है वो ए स्क्वायर माइनस का A B plus B square हो गया। देखा ये जाए इससे जो ये बनता है वो ए प्लस बी ही बनता है, यानी समाज कहेगा 0.6 प्लस 0.7 का जो योग सात छह तेरह, यही answer 1.3 is the right answer. 56 number कहता है विभाजित करने पे शेषफल क्या होगा, यानी x बराबर 3 चिपका दो, शेषफल प्राप्त कर लो। 3 का पावर 4 81 होगा, 3 का क्यूब 27 होगा, 3 का स्क्वायर 9 होगा और 3 प्लस 1 होगा। बोलो हाँ। दोस्तों बहुत अच्छे से समझो, बहुत अच्छे से। तो देखा जाए 81 27 3 और 1 4, तो आप ये देखो, सॉल्व करना मेरे भाई, हम्म, सॉल्व हम ही करें, 7 1 8, 8 4 12, 12 में से 9 गया 3, 103 आएगा। सर कैसे, 7 और 1 8 हो गया और 8 4 12 हो गया, 12 में से 9 गया तो लास्ट में 3 ही आएगा, यानी 56 का जो आंसर आएगा वह 103 आएगा। ये सब सीखना चाहिए आपके तो सर जोड़ो ये करो ना, सीखो सीखो सीखो। 58 नंबर क्या कहता है, 58 कहता है भुजा एक्स वाले समबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल और भुजा एक्स के वाले वर्ग के क्षेत्रफल का अनुपात ज्ञात करो। भुजा एक्स वाले समबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल और भुजा एक्स वाले वर्ग के क्षेत्रफल ज्ञात करो। तो इसमें क्या है, सिंपल क्वेश्चन है, रूट थ्री बाई फोर भुजा एक्स का स्क्वायर और एक्स वाले वर्ग तो यानी एक्स स्क्वायर, तो रूट थ्री और फोर इसका आंसर। तो right answer of this question guys root three four आएगा। बोलो हाँ।
बोलो हाँ। बढ़िया से पढ़िए, प्यार से सीखिए, हर चीज पे चर्चा होगी। कहता 516372 में 6 के स्थानीय मान और आंकिक मान का अंतर ज्ञात कीजिए। 516372 में 6 के स्थानीय और अंकिक मान का अंतर। देखो स्थानीय मान और आंकिक मान का अंतर तो 6, नीचे चार ठो जीरो लगा दो, मतलब ये चार ठो, और कह रहा अंतर तो 6 घटा दो, तो यहां पर ये डी आंसर आएगा। आप कहते हो घटा के लिखो तो हो गया। भैया स्पीड कब लाओगे, ऐसे ही आएगी। कहता है यदि समबहुभुज का प्रत्येक आंतरिक कोण 144 तो बहुभुज में भुजाएं कितनी होगी? 144 ये तो इंटरनल है, तो एक्सटर्नल क्या होगा? क्योंकि दोनों का सम 180 होता है, तो आप कहोगे सर 36 होगा एक्सटर्नल, क्योंकि दोनों का सम 180। अब 180 बटा 36, तो देखा जाए 180 बटा 36 तो बच्चा बच्चा कहेगा कि कुछ तो गड़बड़ है। 180 नहीं 360 होता है। ऐसा होता है ना कभी कभी दिमाग पंचर होता है। एन बराबर 360 अपॉन 360 अपॉन 36, ये समाज 10 आंसर कहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित आंकड़ों की माध्यिका और बहुलक ज्ञात कीजिए। क्या ज्ञात करें? माध्यिका और बहुलक ज्ञात करें। देखो माध्यिका कैसे ज्ञात कर सकते हैं वो आप अच्छे से जानते हो। पहले इसे असेंडिंग ऑर्डर में लिखो, सबसे पहले 2 आएगा, फिर 3 बार 3 आएगा, फिर देखो 2 बार 5 आएगा, फिर 2 बार 7 आएगा और फिर 2 बार 9, मतलब 1 बार 9 आएगा। अब हमसे कह रहा है माध्यिका, ये 4, ये, ये 3, ये 3 हटा दिए, ये हटा दिया, मतलब माध्यिका इसकी कितनी आ गई? आह, दया कुछ तो गड़बड़ है। 3 3 6 3 9 1 10, ऊपर 10 है, नीचे 5 है, कौन सा गड़बड़ किया? ओ 2 बार 2 है, क्योंकि ऑप्शन ही नहीं मैच कर रहा था ना मेरे भाई। देखिए हम लोग बड़े पेशेंस से करते हैं और ये सब आपको भी सीखना चाहिए। 2 बार 2 है, 3 बार 3 है, 2 बार 5, 2 बार 7 और 9। देखा जाए स्टार्टिंग के 4 हटा दो, अंतिम 4 हटा दो, 3 और 5 का औसत ले लो तो वह 4 होगा। ये 4 इसकी क्या होगी? मीडियन होगी, जिसे समाज माध्यिका कहेगा। बहुलक जो कि आप जानते हो कई बार आया हो, वो 3 कहलाएगा। 4 और 3 आंसर, 4 और 3 आंसर।
बढ़िया से पढ़िए, प्यार से सीखिए। चौसठ के बाद 67 कहता 15 पुरुष या 25 महिलाएं एक खेत की फसल को 22 दिनों में काट सकते हैं। 9 पुरुष 18 महिलाएं को इसे काटने में कितने दिन लगेंगे? दोस्तों तरीके सिखाए गए, 15 पुरुष या 25 महिलाएं एक खेत को 22 दिन में, तो एक पुरुष 15 गुणे 22 दिन में, भाई 15 पुरुष 22 दिन में तो एक पुरुष 15 गुणे 22, 25 महिलाएं तो एक महिला 25 गुणे 22, इसका एलसीएम ले लो तो 15 और 25 का एलसीएम तो 75 आएगा, गुणे 22 हो जाएगा। दोस्तों जब इससे भाग दोगे 22 से 22 75 15 से जाएगा तो 5 बार में, 22 से 22 25 से जाएगा तो ये 3 बार में आया। कहते हैं 9 पुरुष 18 महिलाओं को इसे काटने में कितने दिन? 9 पुरुष, तो 9 पुरुष 18 महिला तो 5 गुणे 9, 9 पुरुष तो 9 पना 45, 18 महिला, 18 महिला तो 18 तय 54। बोलो हाँ, इसका योग करो, 9 4 नहीं दया कुछ तो गड़बड़ है, ये 99 आने का, 45 54 99, ये 99 आ गया। 11 से 2 बार, 11 से 9 बार, फिर 3 से 3 बार, 3 से कितनी बार, 25 या 75, तो ऊपर हो गया 50 बटा 3, 50 बटा 3 तो 18 तिया चौवन ज्यादा होता है, 16 तिया 48, दो पचास, सोलह सही दो बटा तीन। Right answer of this question sixteen is to two by three हो जाएगा, 16 सही दो बटा तीन। सभी लोग अच्छे से पढ़िए, हर चीज सीखिए। रीजनिंग की क्लास नहीं, मैथ की क्लास स्टार्ट होगी जबरदस्त। कई सारी किताबों को फिर से कंटिन्यू किया जा रहा है, बस पढ़िए मगर प्यार से। सोहन को अपने पुराने पंखे को 1500 पर बेचने पर 20% की हानि होती है और उस पंखे को किस मोल पर बेचना चाहिए ताकि 20% का लाभ हो। देखो 20% की हानि यानी 80% में बेचना है, जो कि 1500 है, 80% जो कि 1500 है, और उसे उस पंखे को किस मूल्य पर बेचना चाहिए, 20% का लाभ यानी 120% में बेचना चाहिए। यूथ railway में जबरदस्त पढ़ाया है, रेशियो ले लो 40 दूना 40 तीना, 2 और या 3, बस खेला होवे 2 या 3, तो 2 बराबर 1500 तो 1 बराबर 750, 750 का यहां गुणा कर लो तो ये आ जाएगा 2250। इसका राइट आंसर 2250 आएगा 69 का। बोलो मगर प्यार से। सोहन को अपने पुराने पंखे को 1500 में बेचने पर 20% की हानि हुई। ये शायद सेम क्वेश्चन हो गया।
कह रहा है इसमें विभाज्य क्या, तो एज ए कॉन्सेप्ट लिख लो। आने वाले समय में हम आपको नंबर सिस्टम यूट्यूब में फ्री पढ़ा देंगे 15 से 20 घंटे आने वाले समय में। कोशिश ये रहेगी कि एक सीरीज एक बना दे, सीरीज बढ़िया सा और जबरदस्त नंबर सिस्टम पढ़ा दे, क्योंकि बहुत बच्चे परेशान रहते हैं नंबर सिस्टम को लेकर। ये कॉन्सेप्चुअल होता है बच्चा, क्या कहता है, जैसे ए की पावर एन और बी की पावर एन तो हमेशा डिविजिबल होगा ए प्लस बी। बस याद रहे कि एन हमारा एज ए ऑड नंबर होना चाहिए। क्या होना चाहिए? विषम संख्या होना चाहिए। कौन सी संख्या? विषम संख्या होना चाहिए, ऑड नंबर। तो आप देखो 41 की पावर 43, तो 43 हमारा विषम है, और 43 की पावर 43 तो ये भी विषम है। तो इन दोनों का योग 84 होता है, यानी यह 84 से डिविजिबल होगा, यह 84 से डिविजिबल होगा। Right answer of this question 84 आएगा। कहता है इसमें 8 के आंकिक मान ज्ञात कीजिए। आंकिक मान, स्थानीय मान नहीं, तो 8 का आंकिक मान 8 ही होगा, और क्या, सीधी सी बात है, क्योंकि 80 में आंकिक मान बोल रहा है तो समझदार है। ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन बच्चों के लिए अभी मान लो एक स्टार लगा दो, वैसे टफ नहीं है, फर्जी क्वेश्चन है, सीखो मगर प्यार से। देखो क्या है कि जो टेन थीटा है वो रूट थ्री माइनस वन क्या नहीं लिख सकते? लिख सकते। तो सर कॉट थीटा क्या होगा? देखो जो कॉट थीटा होगा वो root three plus one by two. Sir ऐसा क्यों? वाई दिस कोलावरी? ये कहां से लाए? देवताओं हम भी जानते हैं, आपो जानते हो कि टेन थीटा कॉट थीटा बराबर वन ये होता है। अब टेन थीटा की value root three minus one, तो cot theta root three plus one, but नीचे दो से भाग, क्योंकि इन दोनों का अंतर दो होता है। अब जब इन दोनों का गुणा करोगे तभी ये एक आएगा, अन्यथा कभी एक नहीं आएगा। समझदार है, सीखो। बहुत जल्दी एक वीडियो में हम प्रॉपर बता देंगे आपको कि बस इतना ही कर लोगे railway का सारा एग्जाम क्रैक। बहुत जल्दी बताने वाले हैं, हो सकता है आज ही थोड़ी देर में हम आपको एक वीडियो रिलीज कर दें कि भैया का पढ़ लो जिससे तुम्हारा जीवन सफल हो जाए। Root three cot theta minus one, root three cot theta minus one, root three cot theta minus one. एक चीज समझो, रूट थ्री, अब कॉट, कॉट की वैल्यू तो ये हो गई, का लिख दो root three plus one by two ऐसे लगा लो और माइनस का वन ऐसे। अब एलसीएम ले लो भाई, ये तो अंदर जाएगा, ये तीन हो गया, ये रूट थ्री हो गया, ये माइनस का टू हो गया, बटा टू हो गया, तो one plus root three by two.
ये इसका आंसर हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 83 का जो आंसर होगा वो root three plus one by two हो जाएगा। तिरासी डीआई आगे, इसकी डीआई थोड़ी सी फर्जी है, फिर भी हम बताएंगे। फर्जी का सेंस क्या है, मतलब मूड ऑफ करने वाली डीआई है, टफ नहीं है। टफ अलग चीज होता है, फर्जी अलग चीज होता है। बात को समझो, बड़े प्यार से सीखेंगे, थोड़ा सा चीजों को समझना पड़ेगा। कहता तीन शहर है, बड़ा कर दिया मैंने, फिलहाल दिख रहा होगा इतने में ही। तीन शहर दिल, दिल्ली, मुंबई और चेन्नई 2002 से मतलब 2000 से 2003 तक वर्षा को दर्शाने वाले निम्नलिखित ग्राफ का अध्ययन करें। कहता है मुंबई में कितनी औसत वर्षा हुई। अब मुंबई में कितनी औसत वर्षा हुई, अब बच्चा परेशान, मुंबई में कितनी औसत वर्षा हुई, मुंबई में कितनी औसत हुई। अरे देवताओं, मुंबई यानी ये 70, 90, ए नहीं 80, 130, एक आध जोड़ो, एक आध जोड़ो तो ये हो गया कितना, 13 8 होता है 21, 21 9 30, अरे बोलो हाँ, और 30 और 7 37, मतलब 370। 4 से भाग दे दो, 4 से भाग दे दो तो जो आएगा वही आंसर। आ, न चौक छत्तीस, नौ तो आना ही आना है, न चौक छत्तीस फिर दस, बानवे पॉइंट टू हो गया। इसका आंसर 92.5 हो गया। कितना हो गया, 92.5 हो गया। और याद रखना साइड में, तो ये चीज आप समझ गए होंगे। अरे बोलो देवताओं, चलिए तो ये चीज समझ गए। अच्छा एक चीज समझो, ये तो आपको क्लियर हो गया, ये आपको क्लियर हो गया। अंत तक बने रहना, कई चीजें आपको बढ़िया से बताएंगे। अब ये याद रखो, सब त्याग दो, दूसरों की शादी में जाना, दुनिया भर के त्योहार मनाना, सब त्याग दोगे, सिलेक्शन निश्चित है। वैसे वैकेंसी सालों में निकलती है, तीन तीन साल चले जाते हैं, समझ गए। हम भी त्यागेंगे, आपके साथ बलिदान हम भी देंगे, तब आपका सफलता मतलब आपका सिलेक्शन होगा। ठीक है, शादी में जाना तो हमें भी है, पर हम नहीं जाएंगे भाई, और क्या, कहां गया, ये समझ गए। एक चीज समझो, जब आप पेपर में सॉल्व करते हो ऐसे क्वेश्चन, तो आप लोग दिमाग में बैठा लेना कि मुंबई का जो औसत अभी निकाला वो 92.5 निकाला, मुंबई था ना, हाँ, ये साइड में लिख लेना। अब ये नहीं कि मालूम चला आगे जाकर क्वेश्चन में और कुछ बोल दे और फिर से औसत निकालो मुंबई का, वो तो कॉपी में लिखा ही रहता है, हाँ कॉपी में तो लिखा ही रहता है। अब कहता है किसी विशेष वर्ष में पिछले वर्ष की तुलना में औसत वर्षा में वृद्धि या कमी का उच्चतम प्रतिशत कितना है। अब किसी विशेष वर्ष में पिछले वर्ष की तुलना में औसत, अब ये कहां आ गया?
मैंने यही तो बताया कि अब आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। औसत वर्षा पिछले वर्ष की तुलना, किसके वर्ष की तुलना में, और वृद्धि या कमी, वृद्धि या कमी, वो भी उच्चतम प्रतिशत ज्ञात कीजिए। एक चीज समझो, अगर आपके पास थोड़ा सा कॉमन सेंस है, क्या है, थोड़ा सा कॉमन सेंस, वृद्धि या कमी, चलिए थोड़ा सा कॉमन सेंस है, थोड़ा सा आप मोटा मोटा देखो, नब्बे सत्तर, नब्बे सत्तर, औसत वैसे भी निकालोगे पचास अस्सी, तो इससे तो ये ज्यादा होगा। थोड़ा सा कॉमन सेंस, अस्सी अस्सी सेम, इन ये दोनों मतलब अस्सी अस्सी सेम, ये दोनों बड़ा, मतलब इससे ये ज्यादा होगा। और यहां कमी में आ रहा है, यहां किसमें आ रहा है, कमी में। बस इन दोनों वैल्यू को देख लो, अस्सी अस्सी सेम हो गया, एक सौ तीस और साठ एक सौ नब्बे होता है, नब्बे सत्तर, तो कहीं ना कहीं इन दोनों का खेला होगा बस, और कुछ नहीं होगा। ये आपके अभ्यास में मैटर करता है। अब जोड़ लो, नौ आठ होता है कितना, सत्रह सात, सत्रह सात कितना होता है, चौबीस, यानी दो सौ चालीस। वो औसत निकालोगे वो तीन से भाग देना होगा, ठीक है, वो बात की बात है। और चौदह और ग्यारह पच्चीस, पच्चीस आठ तैतीस, तीन सौ तीस हुआ, हाँ तीन सौ तीस हुआ, तीन से भाग दो, ये सब फर्जी हो गया। कोई चीज चौबीस से तैंतीस हो रही है तो छह तीन नौ का इंक्रीमेंट हो रहा है, छह तीन नौ का हो रहा है ना, आउट ऑफ चौबीस में से हो रहा है, गुणे सौ। अब इसकी कैलकुलेशन कर सकते हो मगर प्यार से, देखिए हर एक कैलकुलेशन बताता हूं, कोई जल्दबाजी नहीं, किताब से हटकर। एक बटा आठ साढ़े बारह होता है, तीन बटा आठ साढ़े सैंतीस होता है। आपके कमेंट में देख लेता हूं, साढ़े सैंतीस percent is the right answer, मतलब इस क्वेश्चन का आंसर साढ़े सैंतीस परसेंट। अब बच्चा क्या करेगा, बच्चा बड़ा जुझारू है, बच्चा क्या करेगा, इसका भी औसत जोड़ के निकालेगा, इसका भी निकालेगा, इसका भी निकालेगा, इसका। अरे थोड़ा सा कॉमन सेंस रखो, अभ्यास ऐसा करो, जब दिख रहा है कि भैया एक हेर चाचा जी ये, एक हेर चाचा जी ये, ओके बात एक हा देखो कब पिछले के कौनो चाचा जी, तो देखा जाए ये चीज और ये चीज बड़ा अंतर है, इसमें ज्यादा वृद्धि हो रही है, यहां कम कमी हो रही है, समझ गए, दिमाग लगाएंगे तो आंसर आएगा। तो ये भी हो गया। फिर कहता है किस वर्ष में चेन्नई की वर्षा में वृद्धि या कमी का प्रतिशत का अंतर उच्चतम था। किस वर्ष में चेन्नई की वर्षा में वृद्धि या कमी का प्रतिशत अंतर उच्चतम था। अब ये चेन्नई वाले में जाओ और कौन से वर्ष में, भाई यहां पर हमसे ईयर बोला गया कि चेन्नई उच्चतम था। अब चेन्नई वाली लाइन में गए तो पहले देखो चेन्नई जो कि तीसरी लाइन है, तीसरी लाइन ये दिख नहीं रही होगी, यही लाइन है, वो थोड़ा सा आप समझ रहे हो, फोटो खींच के हम पढ़ाते हैं वैसे भी जानते हो, तो गैप हो जाता है। यहां देखा जाए 90 से 80, 80 से 140, तो ये बहुत बड़ा, पर 140 से 180, तो 80 से 140 कोई चीज हो रही है और 140 से 80 हो रही है। यहां पर आपको खेला खेलना पड़ेगा। एक सेकेंड, तो किस वर्ष में चेन्नई की वर्षा में वृद्धि या कमी का प्रतिशत अंतर उच्चतम था? तो आप खुद देखो 140 से 80 देख लो, यहां से ये एकदम गिर रहा है, दोनों का अंतर 60 अपॉन 140। तो अब वर्ष का पता आप लगा ही सकते हैं, ठीक है। अरे बात समझ में आई कि नहीं आई? तो इसका जो आंसर होगा वो 75% और आपको मालूम चल गया होगा। बोलो हाँ। देवताओं क्या मेरी बात समझ में आ रही है? अब कौन सा बचा? ये एक क्वेश्चन और बचा, एक सेकंड सेकंड रुकना, 88 में, ठीक है, एक सेकंड मेरे भाई रुकना, एक सेकंड, एक सेकंड। तो 88 का आंसर आप लोग जान गए होंगे, ठीक है। तो 88 में 140 से 80, तो ये 2002, चाहे आप 2002 को इधर से देख लो 88 के लिए, चाहे 2001 से 2 या इधर, वो बात बराबर में आ जाएगी। 2002 इज द राइट आंसर 88 का। शायद ये अंतिम है 89। उस विकल्प का चयन कीजिए जो उच्चतम वर्षा वाले शहर के साथ उसकी औसत वर्षा को भी दर्शाता है। उच्चतम वर्षा वाले शहर के साथ उसकी औसत वर्षा को भी दर्शाता है। प्यारे दोस्तों एक चीज समझो, हमने यहां पर एक चीज कैलकुलेट कर लिया था। सर क्या कैलकुलेट कर लिया था? खिचड़ी नहीं पकाते हैं, चीजों को समझाते हैं Prakash sir. हमने आपको कैलकुलेट करके बता दिया था कि मुंबई का तो बानवे पॉइंट, मुंबई का तो 92.5 आएगा। अरे बोलो हाँ। बाकी का देखो 50, 70, 120, 120 और 110, तो ये हो जाएगा 220, 220 और 130, 220 और 130 कितना होगा? तो 220 और 130 जो होता है बच्चा कितना होता है?
50, 70, 110 और 60, 50, 70, 120, 110 और अच्छा ये 60, सॉरी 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 60, ठीक है। तो 120, 120, 220, 220 और 60, 220 और 60, 220 और 60, 220 और 60, नहीं 230 और 60, 290, 4 से भाग दोगे तो औसत ये दिल्ली का आ गया। मुंबई का औसत लेके बैठा हुआ हूं 92.5, चेन्नई का और निकाल लो 90, 80, मतलब 9 और 8 17, ऐसे काउंट करो, 9 और 8 17, 17 और 8, 17 और 14 31, 17 14 31, 31 और 8 39, यानी 390 चेन्नई का 390 बटा 4। तो बस अब भाग दो, तो चेन्नई का जब भाग दोगे सबसे ज्यादा तो यही दिख रहा है ना 97.5, तो चेन्नई के में आंसर आएगा 97.5। कहां गया चेन्नई? ये तो 89 का आंसर ये हो जाएगा, बोलो मगर प्यार से। तो ये वाला सेट भी कंप्लीट हो गया, सभी लोग बोलो, ठीक है। अच्छा एक बात मैं अंत में फिर से बता दे रहा हूं सारे बच्चों को, बच्चा एक चीज को समझो, एक चीज को समझो बहुत अच्छे से, अगर आपने समझ लिया तो आपको क्या मिलेगी, खुशी आने वाले समय में। हाँ अभी भले ना मिले पर आने वाले समय में आपको खुशी जरूर मिलने वाली है। मैं आपको बता दूं, इस किताब का सॉल्यूशन, इस किताब का सॉल्यूशन जिस वक्त मेरा ये चैनल एलिजिबल हो जाएगा, ठीक है, ये मैंने नया चैनल लॉन्च कर दिया है, कल ही लॉन्च किया है, कानपुर वाला फैन क्लब Prakash Sir, ये चैनल है, इसमें 5 वीडियो डाल भी दिए हैं, कानपुर वाला फैन क्लब Prakash Sir. इसमें हम इस किताब का, जहां इसमें आ, जैसे नहीं एक एक घंटे की वीडियो, डेढ़ डेढ़ घंटे की वीडियो अपलोड होना चालू हो जाएंगे, तो इस 50 सेट को हम यूट्यूब में अब अपलोड कर देंगे। जैसा वादा भी था हमारा, हमने बोला भी था जब हमने इसको लॉन्च किया था, आज हो गए होंगे 8-9 महीने पहले ये किताब हमने पढ़ा दी थी, पर सभी बच्चों को ये किताब का सोल्यूशन नहीं मिल पाया था। हमने बोला था जिस वक्त डेट प्रॉपर लॉन्च हो जाएंगी हम उस वक्त आपको इसका भी सोल्यूशन निःशुल्क प्रोवाइड कर देंगे, क्योंकि हमने तो railway के लिए बहुत कुछ किया है। अब आपका एक छोटा सा फर्ज है, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।
जहां हजार, अभी इसमें सौ सब्सक्राइबर हुए, मैं झूठ बोलता नहीं, हजार सब्सक्राइबर जहां एक एक घंटे के वीडियो अपलोड होना चालू हो जाएंगे। आपको ये पचास वीडियो प्रॉपर एक प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, बढ़िया से देखते रहना अगर आप इस किताब को फॉलो कर रहे हैं, और बहुत कुछ इस चैनल में हम प्रोवाइड करेंगे। सर ऐसा क्यों करो सर, दो दो चैनल बच्चों को बांट रहे हो, दुनिया कर रहे हो, उसका कारण है एक्चुअल में जब हम एजुकेशनल चैनल चला रहे हैं, इसको मैंने एजुकेशनल शब्द यूज नहीं किया इसमें अभी, ठीक है। अभी जो हमारा मेन है वो एजुकेशनल चैनल है जिसमें अभी हम पढ़ा रहे हैं। रीजन क्या होता है कि कोई प्रोटेस्ट हो गया या कोई बातें करते हैं तो वहां पर हमें यूट्यूब एक नोटिफिकेशन भेज देता है, और वैसे भी यूट्यूब ने जनवरी में बोल दिया है कि जनवरी में आप जो चीज पढ़ा रहे हैं, अगर एजुकेशनल वाले तो एजुकेशन की बातें करें, प्रोटेस्ट की बातें नहीं कर सकते। ये सबको मेल आया होगा जितने भी हैं, इसलिए हमने ये लॉन्च किया है कि भाई जिसमें पढ़ा रहे वो कभी इफेक्ट ना पड़े। तो जैसे ये सब वीडियो डालते हैं हम गवर्नमेंट को लेकर दुनिया भर की बातें करने वाले, वो इसमें इस चैनल में हम बंद कर देंगे। उसके लिए क्षमा प्रार्थी, उसका कारण यही है, सीधी सी बात। फिर हाथ धो देंगे इस चैनल से यूट्यूब की गाइडलाइंस के हिसाब से। बाकी समझदार है, या तो आप सर्च कर लेना यूट्यूब में आया है कि नहीं आया हुआ है। जिन लोगों का खुद आपको भी हो सकता है मेल आया हो, आपके पांच दस सब्सक्राइबर भी होंगे तो मेल आ सकता है, उसको पढ़िए। जनवरी से गाइडलाइंस दे रखा है कि अगर आप कोई न्यूज देते हैं तो वो गवर्नमेंट के अंडर में होनी चाहिए, ठीक है। चलिए तो पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। ये कंप्लीट हुआ। अभी इसके सारे सेट अब तेजी से पंद्रह दिन के अंदर इस किताब को हर हालत में खत्म कर देंगे, हर हालत में खत्म कर देंगे। बस जोश बनाइए, पढ़ते रहिए। धन्यवाद। और हाँ, इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, जो हमने बताया, बाकी जैसी श्रद्धा।